फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे Allahabad high court process server ka kam और उसकी salary के बारे में। हालांकि मैं पहले एक वीडियो बना के पूरी डिटेल में process server को समझा चुका हूं, वर्क प्रोफाइल, salary, छुट्टी, सारी चीज़ें समझा चुका हूं, लेकिन फिर भी नए वीडियोस पे बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं process server को लेके, तो मेरे जो नए सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए मैं फिर से वीडियो बना दे रहा हूँ। और इस बार मैंने बहुत सारे process server जो मेरे जानने वाले हैं उनसे पूछा भी, कुछ सवाल जो आपके थे काम के विषय में, salary के विषय में, तो वो बातें भी आपको बताने वाला हूँ। और अगर आपके कुछ और सवाल रह जाते हैं तो आप इस वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हैं, तो मैं इस बारे में भी आपको पूरी जो सही डिटेल होती है, जो ऑथेंटिक बात है, जो जैसे डिपार्टमेंट में हो रहा है, वो मैं आपको बता देता हूं अपने चैनल के माध्यम से। तो चैनल सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़ जाएं ताकि आने वाले सभी वीडियोस, जो भी जानकारी इस भर्ती को लेकर मैं दे रहा हूं, वो आप तक आसानी से पहुंच सकें। बाकी डेढ़ से दो सौ वीडियो के आसपास मेरे चैनल पे उपलब्ध हैं Allahabad High court भर्ती से संबंधित आपके जो डाउट हैं, दो तीन भर्तियों से पिछली मैं वीडियो बना रहा हूं। तो यहाँ पर देख लें, सबसे पहले काम क्या करता है process server. तो जैसा आप इमेज में भी, थंबनेल की इमेज में भी देख कर आए होंगे कि एक थैला लटकाए हुए एक आदमी साइकिल से जा रहा है। अब साइकिल का ज़माना तो चला गया, तो अब बाइक से लोग जाते हैं process server ka kam करने, ठीक है। process server ka kam क्या है, जो भी यहाँ से डाक, डाक समझते हैं, जो डाकिया लेके आता है वो डाक, चिट्ठी, पत्री, कागज़, ठीक है, वो कोर्ट से डाकखाने के लिए जाता है, कोर्ट से तहसील के लिए जाता है, कोर्ट से दूसरी कोर्ट के लिए जाता है, ठीक है, या फिर कोर्ट से किसी व्यक्ति के घर जाता है, ऐसा कोई कागज़, तो उसे लेकर जाने का काम process server का होता है। बहुत सारे कागज़ ऐसे हैं, बहुत सारे प्रपत्र ऐसे हैं जो कहीं पे जमा कर देने होते हैं जाके, और बहुत सारे प्रपत्र ऐसे हैं जब हम किसी के घर जाते हैं कोई प्रपत्र लेके उसे सूचना देने कि आपका कोई मुकदमा चल रहा है, उसमें क्या हुआ है, आपका कोई आदेश कोर्ट द्वारा हुआ है, उसमें क्या बताया गया है, आपको किस तारीख को न्यायालय में आना है, ये सारी चीज़ें process server के माध्यम से किसी व्यक्ति के घर पहुंचाई जाती हैं। तब process server क्या करता है, उस प्रपत्र में, उस नोटिस में, उस सम्मन में, उस जो भी उसके पास कागज़ होता है उसमें ये रिपोर्ट लिख कर लाता है कि ये ये व्यक्ति मुझे घर पे मिले, या ये ये व्यक्ति को ढूंढा गया पर घर पे नहीं मिले, घर पे ताला लगा मिला, या जो भी बात है कि यहाँ कोई नहीं रहता इस नाम का इस गांव में, वो रिपोर्ट लिख कर लाते हैं अपने कागज़ पे और वो कोर्ट में सबमिट कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये process server ka kam हो गया। न्यायालय से दूसरे न्यायालय में भी process server जाते हैं, ठीक है, विशेष संदेश वाहक बना के जाते हैं। तो न्यायालय से दूसरे न्यायालयों में या जिला न्यायालयों से हाई कोर्ट के लिए या किसी दूसरे कार्यालय में, तहसील में, एसडीएम ऑफिस में, कहीं भी इन्हें किसी भी प्रपत्र को लेके एक डाकिए के तौर पर भेजा जाता है। तो ये process server ka kam होता है, ठीक है।
ये काम आपने समझ लिया और काम से काम के विषय में जो भी आपके डाउट रह गए हों आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अब इसके बाद बात कर लेते हैं सैलरी की। तो जो salary group D की सैलरी है, ग्रुप डी में ही process server पोस्ट आती है, तो वही सैलरी है। इस पर ऑलरेडी ग्रुप डी पर मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप चैनल पे देख सकते हैं ग्रुप डी का वर्क प्रोफाइल, सैलरी वगैरह सब कुछ। तो यहाँ पर भी मैं process server की सैलरी आपको बता देता हूँ कि आपका जो ग्रेड पे है 1800 ग्रेड पे की नौकरी है, ठीक है। आपको बेसिक पे जो मिलता है 18,000 बेसिक पे मिलता है, प्लस 53% डीए हो गया है, यानी 18,000 का लगभग आधा और जोड़ लो, प्लस एचआरए आप जिस तरीके के ज़िले में हैं कि आपका एचआरए 1600 है, 1400 है, 1500 है, 800 है, 700 है, जिस भी प्रकार के ज़िले में आपकी पोस्टिंग होगी एचआरए उस हिसाब से अलग-अलग आपको मिल रहा होगा। तो आपकी जो सैलरी है वो सैलरी आपकी 30,000 के आसपास बनेगी, उससे एनपीएस कट जाएगा, ठीक है। तो आपको 26,000 के आसपास का वेतन जो है मिलेगा इस नौकरी में, ठीक है, क्योंकि ग्रुप डी की नौकरी है और स्टेट में ग्रुप डी की कुछ खास सैलरियां होती नहीं है, तो उसी हिसाब से नौकरी है, 26,000 के आसपास आपका वेतन जाके बनेगा। और इससे संबंधित कोई डाउट रह गया हो या किसी और चीज़ की भर्ती आप देख रहे हैं, ग्रुप डी में भी और बहुत सारी पोस्ट हैं और सी में भी बहुत सारी पोस्ट हैं, कोई भी डाउट आपका है तो मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में जाके 2014 2024 हाई कोर्ट भर्ती वाली आप किसी भी सवाल का जवाब देख सकते हैं, क्योंकि हर सवाल पे वीडियो वहाँ पे बना हुआ है, हर डाउट पे वीडियो बना हुआ है। और जो भी चीज़ रह जा रही है आप इस वीडियो में कमेंट करेंगे, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी हो, लाइक करके जाइएगा और पहली बार चैनल पे आए थे सब्सक्राइब करके जाइएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए।